मंजू कुमार हमारे साथ है, ये बताइए आ, कितना पता है आपको आ, मदन सिंह पर हमला हुआ, उसके बाद वो हॉस्पिटल में एडमिट रहे, तमाम तरह की बातें हैं, एक लंबी कहानी है।
हाँ, रात को क्या करीबन साढ़े ग्यारह बजे जब वो पेट्रोल भराने जा रहे थे तब उनके पीछे एक वैन चलती है, तो वैन उनका पीछा करती है।
हम्म। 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 हम्म।
जब उन्हें कुछ शक होता है मेरे भाई कुंवर मदन सिंह को, तो वो पीछे मुड़ के देखते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे ही वे पीछे मुड़ के देखते हैं, एक हाथ निकलता वैन में से और उन पे गोली चला देता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
गोली लगते ही वो तुरंत ही नाले के अंदर है, जिस पुलिया के ऊपर वो जा रहे थे उस पुलिया के नीचे एक नाला था, उसमें कूद जाते हैं।
हम्म। जी।
उसमें कूद जाते हैं। फिर वो लोग उतर करके राजकुमार जयपाल, सवाई सिंह, पपसा, सुधीर शिवहरे और ये सब उतर के उन पे गो नीचे उतर के गोली मारने की कोशिश करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो जितेंद्र राजकुमार जयपाल बोलता है, मेरा भाई बहुत लंबा चौड़ा छः फुटा छः फुट से ऊंचाई था और अच्छा हेल्थी था।
हम्म। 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 हम्म।
तो राजकुमार जयपाल बोलता है, अरे नीचे मत जाओ, नहीं तो वो तुम्हें भींच के ही मार देगा।
हम्म। जी।
ये सुन के वो वापस ऊपर आ जाते हैं और ऊपर से ही अनाधुन गोलियां चलाते हैं।
हम्म। हम्म।
अनाधुन गोलियां की आवाज़ सुन के अड़ोस पड़ोस के लोग उठते हैं।
जी।
उठ कर के जैसे बाहर आने लगते हैं वैसे उनको देख के वो वापस वैन में बैठ के भाग जाते हैं।
जी।
फिर मेरे भैया जैसे ही पड़ोसियों को मालूम पड़ता है कि मेरे भैया हैं कुंवर मदन सिंह जी, वो जा कर के कहते हैं कि जाओ मेरी प्रेस के ऊपर मेरे वर्कर हैं उनको खबर करो।
हम्म। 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 हम्म।
प्रेस पे जाके वर्कर कर, खबर करते हैं वर्करों को, वर्कर उनको निकालते हैं वहाँ से, निकाल के और फिर अलवर गेट थाना होता है वहाँ ले जाते हैं।
जी।
एक जना आके घर पे खबर करता है।
जी। आप घर पे ही थी उस वक्त?
एक नहीं, मैं अपने ससुराली थी।
तो आपको किस आपको बताया?
मेरी मम्मी ने सब बताया था। हाँ, मेरी मम्मी ने सब बताया था।
जी। हम्म।
और घर में अधिकतर चर्चा यही होती रहती थी, पूरी बात की यही होती रहती थी, तो मैं सुनती रहती थी, उस टाइम मैं नहीं थी।
हम्म। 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 जी।
तो फिर उनको निकाला, फिर घर में खबर करी। फिर मेरा भाई एक अलग रहता था, शंभू सिंह, ये दो ही भाई थे हमारे घर में जीदार।
हम्म। हम्म।
तो वो आए, सब आए घर से। फिर उन्हें अलवर गेट थाने पहुँचे वो लोग।
हम्म।
रात को ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे करीबन उनको गोली लगी।
जी।
अलवर गेट थाने में उन्हें बहुत देर तक रोका गया, जबकि उनके खून निकल रहा था, ब्लड निकल रहा था, उसके बावजूद भी बहुत देर बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया।
हम्म। हम्म। जी।
अस्पताल ले जाने के बाद पी प्रसाद नाम का कोई डॉक्टर था, राजकुमार जयपाल का गुरु था वो, उन्होंने उनका ऑपरेशन करा।
जी। हम्म।
कम गोली लगी थी कमर में जो गुर्दे में अटक गई थी, और उन्होंने पेट पूरा फाड़ करके उसका पूरे का ऑपरेशन कर दिया और गोली भी नहीं निकाली उन्होंने।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और फिर रा-, उसके पट्टी वट्टी करके उन्हें सुला दिया।
जी।
जब एक हफ्ते बाद वो मेरे भैया ने उठा नहीं गया तो उन्होंने कहा कि भाई मेरे को एक बेल्ट ला के दो, मैं बेल्ट बांध करके उठता हूँ और चलता हूँ।
हम्म। हम्म। जी।
तब वो एक हफ्ते बाद जब बेल्ट बांध के थोड़ा सा टहले तो कोई शायद उनकी जासूसी कर रहा था,
हम्म। हम्म।
तो क्या चक्कर था, क्या जासूसी ही कर रहा होगा, तब जा कर के किसी ने कोई खबर पहुंचा दी होगी।
हम्म। हम्म।
तो रात को ही हॉस्पिटल पूरा खाली कर देते हैं। उनके पास जो बेड होते हैं ना, सारा जिस लाइन में वो सो रहे होते हैं वो पूरी लाइन खाली कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
और उनका बिल्कुल गेट के सामने, मेन गेट के सामने गे उनका पलंग कर देते हैं। तो मेरे भाई को कुछ शक हुआ, शक हुआ तो वो उन्होंने अपने भाइयों को कहा, वो भाई जब सारे दिन भर रहते थे उनके पास ही, जब रात को जाने लगे तब उन्होंने कहा कि मेरा बेड है ना, तुम थोड़ा चेंज कर जाओ, मुझे यहाँ, हाँ, कुंवर मदन सिंह जी ने कहा, कुंवर मदन सिंह जी ने शंभू सिंह जी से कहा, हाँ, शंभू सिंह रणवीर सिंह से कहा कि मेरा बेड थोड़ा चेंज कर जाओ, मुझ पे इस पे सोने में थोड़ा अनकंफर्टेबल महसूस हो रहा है।
हम्म। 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 आपके भाई ने कहा। हम्म। कौन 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 था? ठीक है। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने बोले ये मतलब ऊंचा नीचे होने वाला पलंग था, बोले इस पे मेरे को अच्छा आराम रहेगा।
हम्म।
वो ले उन्होंने उनका बेड चेंज कर दिया, दो पलंग के बाद ही उनका वो बेड चेंज कर दिया।
जी।
वो उसके उनके आगे आ गया एक खंबा, वो गेट से एक तरफ आ गए।
हम्म। हम्म।
गेट से एक तरफ आए तो फिर रात को, आधी रात को मेरी मम्मी सारे दिन सोती थी, जब से मेरे भैया को गोली लगी तब से वो अस्पताल ही रहती थी, सारे दिन सोती और रात को जगती थी, माला जपती रहती थी बैठी बैठी मेरे भैया के पास,
हम्म। जी। हम्म।
माला जपती रहती थी। रात को आधी रात के करीबन कुछ लोग आए, ये मुझे पूरा पक्का नहीं है कि कितनी बजी थी उस टाइम, तो कुछ लोग आए, धोती ओढ़ रखी थी और तो मेरी मम्मी ने सोचा कि कोई मरीज आया है, तो उन्होंने अपने जगह दे दी जाने के लिए।
हम्म। जी। हम्म। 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 जी।
तो जैसे ही उन्होंने जगह दी, वो तो वहीं खड़े हो गए मेरे भैया के पैर के पास ही, कुंवर मदन सिंह जी के पैर के पास ही खड़े हो गए, बेड के पास ही, और उन पे गोली जैसे ही चलाने लगे।
जी।
ये सब सब आना जाना सब मेरे भैया लेटे लेटे देख रहे थे, अंधेरा था ही बाड़ में, वो लेटे लेटे देख रहे थे।
हम्म।
उन्होंने तुरंत कम्बल ओढ़ लिया, डबल बेड का कम्बल था, तुरंत कम्बल ओढ़ लिया।
हम्म।
वो समझ गए, उन्हें शक हो गया, क्योंकि उन्हें दिन में ही शक हो गया था कि ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं।
जी। हम्म।
तो उन्होंने फट से कम्बल ओढ़ लिया और उन्होंने अनाधुन गोलियां चलाई, उन्होंने वो कम्बल डबल बेड का हिलाते रहे।
हम्म। जी।
और मेरी मम्मी जो देखा कि वो मे, मेरे भैया के ऊपर गोली चला रहे हैं, तो वो कहती अरे मेरे बेटे को मारोगे क्या, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, धक्का देती रही देती रही, कभी उसको दे कभी उसको दे, तो धक्का देती रही, इससे भी वो गोलियां कुछ इधर उधर होती रही,
हम्म। जी। हम्म।
तो कुछ गोलियां इधर उधर होती रही।
हम्म। हम्म।
फिर मेरे भैया ने जब गोलियां इधर उधर होती रही तो मेरे भैया ने भी जैसे कम्बल हिलाते रहे तो गोलियां इधर उधर वो भी करते रहे, फिर भी उनके एक हाथ पे दो गोली, एक हाथ पे दो गोली, और एक दोनों हाथों पे लग गई, फिर भी वो हिलाते रहे, थके नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
फिर जाते जाते जो जिसने धोती ओढ़ रखी थी वो था सवाई सिंह, उसने बंदूक ले रखी थी बड़ी वाली, बारह बोर की जो बंदूक होती है ना, उसने यूं बगल में दबा करके धोती ओढ़ रखी थी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो उसने उस धोती को हटाया, उस बंदूक को निकाला और जाते जाते वो बंदूक, घुटना मेरे भैया का उगड़ गया था, ऐसे कम्बल हिलाने करने में घुटना उगड़ गया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जाते जाते उसने घुटने पे बंदूक रख के और बारह बोर की गोली से वो घुटना उड़ा दिया।
जी।
उसके बाद भी मेरे भैया बेहोश नहीं हुए। मेरी माँ ने सोचा मेरा बेटा तो मर गया।
हम्म। हम्म।
मेरी माँ भागी उनके पीछे उनको पकड़ने, तो सब भाग गए थे। और डॉक्टर जितेंद्र चौधरी था ना, उसके पैर कस के पकड़ लिए थे मेरी मम्मी ने और बोला कि पकड़ के कस लिए, कस लिए।
हम्म। जी।
उसने बहुत छुड़ाने की कोशिश करी पर नहीं छोड़ा मेरी मम्मी ने।
हम्म।
फिर वो राजकुमार जयपाल बाहर से खड़ा खड़ा बोलता है कि अरे सवाई सिंह और पप्पू जाओ और जितेंद्र को छुड़ाओ।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो जैसे ही उन्होंने नाम लिया ना, मेरे भैया ये सब लेटे लेटे देख रहे थे क्योंकि वो बेहोश तक हुए नहीं, तो उन्होंने उनकी शक्ल भी देख ली वो जो बाहर खड़े थे।
हम्म। हम्म। जी।
तो फिर और उन्होंने पहचान भी लिया था कि कौन कौन है। और मेरी माँ ने भी जब नाम लेके पुकारेंगे तो कौन नहीं समझेगा, तो मेरी माँ ने भी सुन लिया।
हम्म।
फिर मेरी माँ के वो बारह बोर की बंदूक जो थी ना, उसके नलकी से खूब हाथों पे घुसेड़ा, फिर भी मेरी माँ ने नहीं छोड़ा।
हम्म। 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 हम्म।
तब जाके सवाई सिंह ने क्या करा, उस बंदूक को यूं खींचा और खींच करके और उससे जो लकड़ी की तरफ से होता ना, उससे जोर से मेरी माँ के पैर की, पैर में मोटी मोटी चांदी की कड़ी पहनती थी, उस पैर पे मारा तो वो कड़ी भी मुड़ गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मेरी मम्मी के वो जो टकना होता ना पैर का, उस पर इतनी जोर से लगी कि मेरी मम्मी तिलमिला उठी।
हम्म। जी। हम्म।
तिलमिला के उन्होंने फिर पैर छोड़ दिया, जिससे वो लोग फिर भाग गए।
जी।